हे गाइस, तो कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो मैं मनीष सिंह गाइस, आप लोग देख रहे हो Singh Fitness Era. तो आज मैं फिटनेस इंडस्ट्री से बहुत सारा अपडेट लेकर आया। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि अभी Dubai pro show complete हुआ, ख़त्म हुआ, और जहां पे हमारे इंडिया का चार पांच एथलीट्स कॉम्पीट करा था। तो आज सबके बारे में थोड़ा थोड़ा हम बात करने वाले गाइस। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करेंगे Imran khan की तरफ से गाइस। देख सकते हो Imran khan का ये फिजिक था जो इन्होंने डिस्प्ले करा दुबई के शो पे, इवेंट पे गाइस। तो देखो कंडीशनिंग की बात करेंगे गाइस, तो कंडीशनिंग इनका बिल्कुल पिक इन्होंने अच्छे तरीके से हिट करा था, और थोड़ा सा साइज पे कहीं ना कहीं ये लैक कर गए, क्योंकि वहां पे जितने बड़े बड़े एथलीट्स थे, जो जीता और उसके साथ साथ जो भी आसपास के इनके एथलीट्स हैं ना, वो बहुत इनसे इनसे कहीं ना कहीं बिगर साइज, बड़ा साइज में दिख रहे थे करके। अब इनका जो प्लेसिंग आया वही मैं आप लोग को बता दूं, उनका जो प्लेसिंग आया हुआ है सेवन्थ प्लेस। तो चलो मैं ये बोल सकता हूँ कि बढ़िया प्लेस है as a comparison to like मतलब और भी हमारे जैसे बहुत सारे इंडिया के एथलीट्स जाते हैं बाहर खेलने खेलने के लिए, तो उनका भी प्लेसिंग लाइक मतलब बहुत सारे लोग का नहीं आ पाता है, तो इनका भी सेवन्थ प्लेस आया तो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन थोड़ा सा इनको अभी फ्रेम में अपना और good quality muscle mass put on करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे दुबई में शो में ना वैसे भी शो थोड़ा सा टफ था, यहाँ पे बड़े बड़े और अच्छे अच्छे एथलीट्स आ रखे थे, तो टफ कंपटीशन था, उसमें इनका सेवन प्लेस आया। तो first of all I want to say congratulation to him. और थोड़ा पे यदि साइज पे काम करके बिल्कुल आएंगे ऑन पॉइंट, तो बहुत अच्छा इनका सिमेट्रिक, बहुत अच्छा प्रोपोर्शन बिल्कुल ऑन पॉइंट लग रहा है गाइस। तो आप लोग comment करके बताना कि इनका फिजिक आप लोग को कैसा लगा। दूसरा गाइस जो हमारे एथलीट्स थे वो थे Mimoh yuvraj, जिनका जो प्लेसिंग आया गाइस वो इनका प्लेसिंग आया फोर्टीन प्लेस आया गाइस। तो Mimoh yuvraj का देख सकते हो गाइस, ये इनका करंट करंट कंडीशन था दुबई के स्टेज पे गाइस। तो वो कंडीशनिंग की बात करेंगे तो कंडीशनिंग तो मेरे को लगता है ऑलमोस्ट ऐसा कभी नहीं जिस जिस शो में इन्होंने कॉम्पीट करा, चाहे मैच्योर हो चाहे आफ्टर मैच्योर, कंडीशनिंग हमेशा ये हिट करते हैं और कंडीशनिंग इनका बहुत अच्छा था। लेकिन साइज मैं बार बार सारे वीडियो में जब भी इनके तरफ से कोई भी अपडेट लेकर आता हूं तो हमेशा मैं जिक्र करता हूं साइज का, साइज मैटर करता है। देखो जब आप बड़े स्टेज पे जाते हो, दुबई जैसे स्टेज पे जैसे आपने गया जहां पे बड़े बड़े एथलीट्स आए, तो आप छोटे पड़ गए उनके सामने। कंडीशनिंग बहुत अच्छा बढ़िया था और इस बार इंप्रूवमेंट वैसे Mimoh yuvraj में दिखा, इन्होंने थोड़ा ऑफ सीजन लिया था तो उसके बाद इन्होंने बढ़िया तरीके से अपने बैक पे काम करा। बैक पे इनका थिकनेस बहुत अच्छा दिख रहा था और फ्रंट लुक से भी इनका मिड सेक्शन बहुत ज़्यादा शार्प, बहुत ज़्यादा फुलर, बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा था। शोल्डर भी राउंड थे, ओवरऑल फिजिक इनका बहुत बढ़िया था। लेकिन इस फिजिक में यदि कम से कम पाँच छः एल बी एस यदि और ज़्यादा मसल मास पुट ऑन किया जाए, मतलब आ एट टू टेन के आसपास, तो इनका फिजिक ना मतलब वॉल्यूम बढ़ जाएगा और बहुत तगड़ा फिजिक लगेगा इस। तो इनका वेस्ट भी वैसे नैरो था, कोर सेक्शन बढ़िया था, मिड सेक्शन बढ़िया था, ओवरऑल फिजिक बहुत प्यारा है इनका। तो गाइस आप लोग comment करके बताना कि इनका फिजिक आप लोग को कैसा लगा। तो गाइस जो हमारा थर्ड जो हमारे एथलीट्स थे वो थे अरविंद स्पार्टकस गाइस। देख सकते हो गाइस ये अरविंद स्पार्टकस का कंडीशन था दुबई वाले शो में। देखो इनका जो लेग में था ना वो तो सेपरेशन दिख नहीं रहा था, आसपास जो दोनों एथलीट्स थे टेरेंस रेफिन और वेजलर, मतलब उनके बराबर में बहुत छोटा और ना मतलब जितने शार्प होकर आए थे टेरेंस रफिन या वेजलर उतने बिल्कुल अरविंद स्पार्टकस नहीं लग रहा था। और मुझे तो मतलब समझ में नहीं आ रहा कि मैं भी अभी भी आफ्टर प्रो से पहले भी ये कंफ्यूज थे, कभी मेंस फिजिक, कभी क्लासिक फिजिक, कभी बॉडी बिल्डिंग। फिर इन्होंने प्रो कार्ड दुबई में ही जीता बॉडी बिल्डिंग में, अब फिर से ये क्लासिक में स्विच करा। तो सबसे पहले मेरे को लग रहा अपना इनको माइंड सेट को क्लियर करना पड़ेगा कि किस डिवीजन में इनको कॉम्पीट करना है, उस अनुसार इनको तैयारी। देखो जो इनका बॉडी का स्ट्रक्चर और फ्रेम था ना इस बार, वो बॉडी बिल्डिंग में था और मेरे को लगता है टू ट्वेल्व डिवीजन में अधिक खेलते तो कुछ प्लेसिंग भी आता। वैसे इनमें इनका जो प्लेसिंग था वो सिक्सटीन था, सिक्सटीन देखो होता है सभी का सिक्सटीन ही होता है, मतलब कोई प्लेस नहीं आया। तो गाइज कहीं ना कहीं इनको अधिक क्लासिक में जाना है तो इनको और शार्प होकर आना पड़ेगा। बिल्कुल सेपरेशन इनका ग्लूट्स था बिल्कुल मतलब स्मूथ हो रखा था बिल्कुल, मतलब कोई फाइबर कोई सेपरेशन ना तो हैमस्ट्रिंग में बहुत ज़्यादा कोई वैसा मतलब मतलब डिफ्रेंशिएट जैसे होता है थोड़ा सा कि बाय वॉल्यूम लाइक थोड़ा सेपरेशन हो, वैसा कुछ भी नहीं दिख रहा था। अपर बॉडी में भी कोई बहुत ज़्यादा वैसा मज़ा नहीं आया ना, तो वैक्यूम इन्होंने हिट करा करके, पोजिंग भी मेरे को बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव इनका नहीं लगा। तो यार कहीं ना कहीं इनको भी थोड़ा काम करके आना पड़ेगा ऑनेस्ट गाइस। तो आप लोग कमेंट को बताना कि इनका फिजिक आप लोग आप लोग इनके बारे में क्या सोचते हो। तो गाइस जो हमारे नेक्स्ट एथलीट्स थे हमारे थे वो थे भाई रवि भाई, जो कि उन्होंने जीत लिया सिल्वर मेडल। तो first of all I want to say congratulations to him, उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस निकाल कर दिया। और इनका ना मतलब मैं बोल सकता हूँ कि जो बॉडी का स्ट्रक्चर इन्होंने डिस्प्ले करा ना इस बार, मतलब आज तक का सबसे बेस्ट पोस्ट फॉर्म लेकर इन्होंने स्टेज पे आए थे, जिनके वजह से इतने टफ कंपटीशन में भी जो इनका प्लेसिंग था वो सिल्वर रहा। तो बहुत ज़्यादा मज़ा देख कर आएगा। जब सही बताऊँ तो मतलब कहीं ना कहीं बहुत जल्द इनको प्रो कार्ड भी मिल जाएगा। वैसे तो वो फिजिक की बात कर ले तो बहुत हाइट और बहुत टाइट फिजिक लेकर उन्होंने स्टेज आया था, एक सेपरेशन, एक सिमेट्रिक, एक प्रोपोर्शन के साथ इन्होंने स्टेज पे आया था, तो उसके अनुसार इनको प्लेसिंग भी मिला। तो बहुत अच्छा करेंगे इन अपकमिंग टाइम में बहुत जल्दी। तो गाइस आप लोग कमेंट के बताना कि इनका फिजिक आप लोग को कैसा लगा। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट अपडेट है वो है हमारा सुपर सैम की तरफ से। फाइनली उन्होंने अपना अपना फुल फिजिक अपडेट शेयर कर दिया। गाइस देख सकते हो इस बार तो मतलब ऐसे ही दिख रहा कि सुपर सैम कहीं ना कहीं अपने फ्रेम में कुछ good quality muscle mass put on already कर चुके हैं, और उसके साथ साथ इन्होंने अपने बैक पे बहुत अच्छे तरीके से वर्क करा इस बार, बिल्कुल थिकनेस और ब्रॉडनेस पे काम करा, जिसकी वजह से फिजिक बहुत ज़्यादा वी टैपर और बहुत बड़ा फ्रेम लग रहा। तो बहुत जल्द ये अनाउंस भी कर देंगे कि कौन सा शो में कॉम्पीट करेंगे। और क्या आप लोग को लगता है कि इस बार super Sam, super boom boom Sam आपको ओलंपिया के स्टेज पे दिख सकते हैं? वैसे इनका माइंडसेट बहुत ज़्यादा क्लियर है, इनको मतलब कहाँ कॉम्पीट करना है किस तरीके से।
तो गाइज आप लोग comment करके बताना कि इनका फिजिक आप लोग को कैसा है। तो गाइज आज का जो सबसे बड़ा अपडेट है ना वो है BigRamy की तरफ से। गाइज उन्होंने फाइनली अनाउंस कर दिया कि वो इस बार के शो में कॉम्पीट नहीं करने वाले हैं, ओलंपिया के स्टेज पे आपको BigRamy नहीं दिखने वाले हैं। वो अभी अपने ऊपर काम करना चाहते हैं। देखो कहीं ना कहीं ना उनको काम करने का लैक भी था। देखो अर्नोल्ड में और मतलब लास्ट टाइम आपने देखा होगा इनका ना डाउनफॉल, मतलब बोल सकता हूँ जैसे हर एक एथलीट या हर एक इंसान का डाउनफॉल का टाइम आता है, कुछ वैसा ही चल रहा था। I don't know complete reason क्या है, माइंडसेट इनका कैसा क्या है या इनका इनके लाइफ में प्रॉब्लम क्या है, लेकिन कहीं ना कहीं बॉडी पे वो असर दिख जाता है। तो कहीं ना कहीं इनको भी और काम करके आना पड़ेगा गाइस। और इन्होंने मतलब सही डिसीजन लिया, ऐसा मतलब मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ तो इन्होंने सही डिसीजन लिया कि इस बार ये कॉम्पीट नहीं कर रहे, क्योंकि देखो कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है इस बार भी, तो खामखा और ज़्यादा इनका नाम ख़राब हो जाता इस बार भी इनको टाइटल नहीं जीत पाते, तो, तो इनके वजह से I think इन्होंने ऑफ लिया, जो कि इनका सही डिसीजन है। तो देखते हैं कि इतना क्या इंप्रूवमेंट करके कम बैक करते गए। सो आप लोग को क्या लगता इनके डिसीजन पे क्या इनको कॉम्पीट करना चाहिए था 223 में या फिर नहीं, आप लोग comment करके जरूर बताएं। तो गाइज आज के लिए बस इतना है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो please don't forget to subscribe, channel को सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो फॉर the more update. मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।